हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। तो बच्चों, मैं आशा करता हूं कि आप सबको जो है ये रिएक्टिविटी सीरीज पूरा याद रह गया होगा। क्यों मैं ये बोल रहा हूं कि क्योंकि अभी जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं इसमें इसी रिएक्टिविटी सीरीज का बहुत ही ज्यादा से ज्यादा जरूरत है। हालांकि हमारे पास दो या तीन एग्जाम्पल हैं, लेकिन उसी में भी अगर हमें ये रिएक्टिविटी सीरीज याद है तो ये हमें समझना बहुत ही इजी हो जाएगा। तो अभी हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि बच्चों एक मेटल सॉल्ट है क्या, एक मेटल सॉल्ट है क्या, एक मेटल का सॉल्ट किसे कहते हैं। तो आप लोग लास्ट क्लासेस में देखे होंगे कि क्या होता है, व्हेनेवर द मेटल, कभी भी एक मेटल को अगर हम किसी भी तरह का एसिड के साथ अगर रिएक्ट करते हैं तो यहां पे क्या बनता था बच्चों, एक सॉल्ट बनता था। क्या बनता था आपका NaCl, जो कुछ भी आपका एक सॉल्ट बना, एंड अलोंग विद दैट हमारा हाइड्रोजन गैस जो है वो रिलीज हो जाता था, यही होता था। तो ये जो सॉल्ट जो बनता है बच्चों, चाहे मेटल किसी नॉन मेटल के साथ कंबाइन होने के बाद या फिर मेटल किसी एसिड के साथ कंबाइन होने के बाद जो सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है बच्चों, तो वही सॉल्ट को ही मेटल सॉल्ट कहा जाता है। तो अभी क्या होता है, अगर हम इसी मेटल सॉल्ट को किसी और एक मेटल के साथ अगर रिएक्ट कर दें तो ये जो मेटल सॉल्ट जो फॉर्मेशन हुआ, इसी मेटल सॉल्ट को हम लेंगे और किसी दूसरे मेटल या फिर नॉन मेटल के साथ रिएक्ट करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या आएगा। और ये टॉपिक में जाने से पहले हम लोग एक चीज बात करते हैं। लेट सपोज आप क्या करते हो, हर दिन जो जाते हो अपने स्कूल में और आप अपने दोस्त के साथ बैठते हो। आप अपने क्या करते हो, हर दिन जो है अपने एक दोस्त के साथ बैठते हो। तो एक दिन क्या हो जाता है, आपके स्कूल में एक नया लड़का आता है, हो गया, एक नया लड़का आता है और वो थोड़ा हेल्दी रहता है, थोड़ा मोटा टाइप का या फिर एक विलियन के जैसा रहता है। और ये यहाँ पे क्या करेगा, आपको जो है अपनी खुद के जगह से आपको हटा देगा, हो गया, और वो आके खुद आपकी जगह में वो बैठ जाएगा। या इसका मतलब क्या हुआ, ये आपको अपने प्लेस से ही डिस्प्लेस कर दिया, आपके जहां से आप बैठते थे आपका जो प्लेस था उसी प्लेस से ही आपको हटा दिया और वो खुद आके यहाँ पे बैठ गया। तो यहाँ पे क्या था, ये आपका प्लेस था, लेकिन आप अभी जो है वो डिस्प्लेस हो गए हो। तो अभी इस बेंच में क्या हो रहा है, आपका कोई भी जो फ्रेंड है वो एक्स और यहाँ पे जो है वो नया लड़का जो डॉन जैसा लड़का है वो बैठा है। तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो किसी भी मेटल का जो प्लेस है वो डिस्प्लेस हो गया और कुछ हमारे रिएक्शन में भी कुछ इसी हिसाब से होते हैं। तो क्या होता है बच्चों, इसी रिएक्शन को ही क्या कहा जाता है, Displacement Reaction. अपनी जगह से हटा देना। कौन हटाता है बच्चों, जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स होते हैं। लेट सपोज हमारे पास कोई एक मेटल का सॉल्ट बनता है जो कि लेस रिएक्टिव मेटल से मिलके बना है, तो अगर हम उनको क्या करेंगे, एक हाईली रिएक्टिव मेटल के साथ कंबाइन कर लेते हैं तो क्या हो जाता है, जो लेस रिएक्टिव मेटल जो होते हैं ये अपनी जगह से हट जाते हैं।
और एक नया कंपाउंड बनाते हैं। और इसी तरह का रिएक्शन को क्या कहा जाता है बच्चों? इसी तरह का रिएक्शन को Displacement Reaction कहा जाता है। क्लियर है यहां तक? अभी लैंग्वेज के हिसाब से देखते हैं कि Displacement Reaction क्या कहा जाता है। ए मोर रिएक्टिव मेटल, अगर एक ज्यादा से ज्यादा रिएक्टिव मेटल अगर डिस्प्लेस कर देते हैं, metal displace a less reactive metal from its aqueous solution और इट्स कंपाउंड, किसी भी कंपाउंड से अगर इनको अलग करवा देते हैं, such types of reaction is known as the displacement reaction. कुछ इसी तरह का रिएक्शन को ही Displacement Reaction कहा जाता है। समझ में आ गया बच्चों? तो यहां पे क्या होंगे, एक हाईली रिएक्टिव मेटल्स रहेगा और वो डिस्प्लेस किसी को करेगा, आपका एक लेस रिएक्टिव मेटल्स को। एग्जाम्पल के हिसाब से देखते हैं बच्चों, व्हेन द जिंक ग्रेन्यूल, अभी देखो बच्चों जिंक कहां पे है, जिंक कुछ यहां पे है। Zinc granule are kept in copper sulphate solution. तो कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन का क्या होता है, अगर उसको केमिकली अगर लिखेंगे तो CuSO4, ये उसका नाम होता है बच्चों। तो देखो यहां पे मेटल कौन है, कॉपर है। कॉपर कितना बहुत ही कम रिएक्टिव है, किसके as comparable to zinc. Zinc के साथ अगर कंबाइन करेंगे तो कॉपर बहुत ही लेस रिएक्टिव है। तो क्या करेंगे अभी यहाँ पे क्या, सल्फेट और कॉपर दोनों एक ही बेंच पे बैठे हैं या फिर दोनों एक ही कंपाउंड है, बट उसमें अगर हम जिंक ऐड कर देंगे, उसमें अगर हम जिंक ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये कॉपर को जो है अपनी जगह से हटा देगा और ये सल्फेट के साथ खुद ही कंबाइन हो जाएगा। और अगर इसको हम इसी के हिसाब से देखेंगे, रिएक्शन के हिसाब से, तो CuSO4 जो है ये एक जगह पे थे या फिर एक सिंगल कंपाउंड थे, इनके साथ क्या ऐड हो गया बच्चों, आपका जिंक ऐड हो गया। जैसे ही जिंक ऐड हो गया, जिंक ज्यादा से ज्यादा रिएक्टिव है तो ये क्या करे, ये कॉपर को जो है अपनी प्लेस से हटा देगा या फिर डिस्प्लेस कर देगा और वो खुद से ही एक कंपाउंड बना देगा कि क्या आपका जिंक सल्फेट बनाएगा और कॉपर को जो है अकेला छोड़ देगा। तो हमें पता कैसे चलेगा कि एक Displacement Reaction हुआ है बोल के? तो Displacement Reaction हो जब भी, भी होता है तो बच्चों क्या बनता है, एक नया कंपाउंड बनते हैं। अलोंग विद दैट इनमें कुछ कलर का चेंज हो जाते हैं, जैसे कि क्या आपका कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का कलर क्या होता है बच्चों, वो ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है और जिंक जो होता है वो सिल्वरी व्हाइट कलर रहता है। पर जब भी, भी ये Displacement Reaction हो जाते हैं तो जो नया कंपाउंड बनता है वो क्या आपका कलरलेस सॉल्यूशन बनता है एंड कॉपर जो है वो अलग से वो आपका red brown as it is ये अपना प्रीवियस स्टेट में आ जाता है। अगर इसी क्वेश्चन को ही मैं अगर थोड़ा सा उल्टा कर दूं, what happen when the zinc sulphate हो गया, कभी भी अगर जिंक सल्फेट को अगर कॉपर के साथ रिएक्ट करा जाए तो क्या होगा बच्चों, क्योंकि देखो जिंक जो है वो हाईली रिएक्टिव है और कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव है, तो यहां पे किसी भी तरह का रिएक्शन नहीं होगा, नो रिएक्शन टेक्स प्लेस। समझ में आया बच्चों? तो ये होता है बच्चों Displacement Reaction, जहां पे एक हाईली रिएक्टिव मेटल क्या करेंगे, एक लेस रिएक्टिव मेटल को अपनी जगह से हटा देंगे।
क्लियर है? और भी एक एग्जांपल दिया गया है बच्चों, तो देखते हैं, वही सेम आ गया हमारे सामने हमारी रिएक्टिविटी सीरीज। और यहाँ पे देखो, when the iron nails are kept in the copper sulfate solution, फिर से वही आ गया बच्चों, कॉपर सल्फेट एंड आयरन जो है इससे ज्यादा से ज्यादा रिएक्टिव है, तो क्या होगा? तो जैसे ले लो ये आपका कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है और इसमें हम क्या करते हैं, एक आयरन नेल को डाल देते हैं, तो देखो इसका जैसे कलर चेंज हो गया। यहाँ पे क्या हो गया, क्योंकि आयरन हमें पता है कि आयरन जो है ये मोर रिएक्टिव है, किससे, कॉपर से, कॉपर से ज्यादा से ज्यादा रिएक्टिव है। तो ये क्या करता है, कॉपर को अपनी जगह से हटा दिया और वो क्या बना दिया, आयरन सल्फेट सॉल्यूशन। तो ये होता है copper sulphate solution, blue colour के थे, आयरन आपका ग्रे कलर का था, बट रिएक्शन के बाद जो कुछ बना ये कौन से कलर हो गया बच्चों, ग्रीनिश सॉल्यूशन, एक थोड़ा सा आपका ग्रीन टाइप का सॉल्यूशन आपका यहाँ पे बन के आ गया, और कॉपर एज इट इज वो रेड ब्राउन कलर में हमें देखने के लिए मिल गया। तो ये सब हम कब कर पाएंगे बच्चों, क्योंकि हमें पता है कि कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव है, आयरन जो है वो हाईली रिएक्टिव है। अगर यहाँ पे ये देता उसी सेम, अगर इसको उल्टा कर देता F E S O four हो गया, आयरन को, आयरन सल्फेट को अगर कॉपर के साथ रिएक्ट करेंगे तो वही सेम नो रिएक्शन, किसी भी तरह का हमें रिएक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव मेटल है। समझ में आ गया बच्चों? तो ये था बच्चों हमारा Displacement Reaction. तो ये रिएक्शन के साथ आपको याद रखना बहुत ही जरूरी है बच्चों। तो आपको ये नॉर्मली क्वेश्चन कैसे आएगा, what happened when copper sulphate solution is और when the iron nails are dipped in the copper sulphate solution, क्या होगा जब भी एक आयरन नेल्स को कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में डाला जाएगा। या फिर आपको क्वेश्चन उल्टा करके भी पूछ सकता है, what happened when the copper is dipped in the iron sulphate solution, ये आपको पूछ सकता है। किसी भी तरह से ये क्वेश्चन जो कुछ आपको पूछ सकता है। बुक में बस दो ही दिया गया है, आप लोग अपने हायर क्लासेस में इसके रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन भी जो है आप इसके बारे में पढ़ने वाले हो बच्चों। समझ में आ गया? तो ये था बच्चों Displacement Reaction या फिर reaction of metal salt, metal salt का रिएक्शन किस हिसाब से होता है। क्लियर है बच्चों? इसी को बच्चों थोड़ा सा याद रखना। तो अभी बढ़ते हैं बच्चों, इस चैप्टर को खत्म करते हैं, क्योंकि अभी बस एक ही टॉपिक हमारा बचा है, the use of metal and non metal. तो बढ़ते हैं आगे। तो देखते हैं बच्चों सबसे पहले the use of metals. Metals को कहां कहां यूज करते हैं। तो आप नॉर्मली खुद से ही सोचो बच्चों कि मेटल कहां कहां पे यूज हो सकता है। जो हम इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट देखते हैं जिसमें नट बोल्ट्स रहते हैं, जो ब्रिज देखते हैं, जो शिप, एरोप्लेन, ये सब कुछ, जो इलेक्ट्रिकल वायर जो होता है, जो ज्वेलरी हम लोग पहनते हैं, ये सारे के सारे क्या होंगे बच्चों, यूज ऑफ मेटल। तो क्या हम लोग बोल सकते हैं, the metals are used for the machines and tool. जितने भी बड़े बड़े मशीनरीज बनते हैं, जितने भी टूल्स लगते हैं, जैसे कि आपका हथौड़ा हो गया, आपका प्लॉग हो गया, हो हो गया, जैसे आप लोग पढ़े हो, हो गया, कल्टीवेटर हो गया, ये सारे के सारे किससे बनते हैं, ये मेटल से ही बनते हैं।
समझ में आ रहा है? और कहां कहां पे यूज होते हैं, जैसे कि ब्रिज में हो गया, रेलवे लाइन के ट्रैक में हो गया, शिप मेकिंग में हो गया, इन सब में भी जो है वो मेटल्स का यूज किया जाता है। अलॉन्ग विद दैट कॉपर एक गुड कंडक्टर है, बहुत ही अच्छा कंडक्टर है, तो इसीलिए इसको कहां पे इलेक्ट्रिकल वायर बनाने में भी इसका यूज होता है बच्चों। और कहां कहां पे यूज होता है, एल्यूमिनियम के जो वेसल जो होते हैं इसे यूटेंसिल बनाया जाता है, क्योंकि एल्यूमिनियम जो रहता है वो क्या होता है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है। ये हीट को जो है वो अच्छी तरह से कंडक्ट कर सकता है। तो जितने भी हमारे यूटेंसिल्स होते हैं ये सब किससे बने हुए रहते हैं, आपका एल्यूमिनियम से ही बने हुए रहते हैं। Along with that last but not the least, gold और सिल्वर जो ऑर्नामेंट्स हम लोग पहनते हैं, ड्यू टू इट्स लस्चर, इसकी चमक की वजह से एंड लेस रिएक्टिविटी के वजह से हम क्या करते हैं, गोल्ड और सिल्वर को ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं एज इन फॉर्म ऑफ हमारे ऑर्नामेंट्स के हिसाब से, गहनों के हिसाब से ज्यादा से ज्यादा गोल्ड और सिल्वर को यूज किया जाता है। तो नॉन मेटल का यूज कहां पे करते हैं, नॉन मेटल का बच्चों सबसे ज्यादा से ज्यादा यूज होता है। अगर नॉन मेटल नहीं रहेंगे तो हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसका सबसे बड़ा एग्जांपल क्या होगा, जो ऑक्सीजन हम लेते हैं बच्चों, तो ये क्या है, ये ऑक्सीजन एक नॉन मेटल है, बट ये हमारे लिए बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर जो एनर्जी का जो जनरेशन होता है, हमें जिंदा रखने के लिए ऑक्सीजन कितना जरूरी है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। <clears throat> तो कार्बन डाइऑक्साइड एक पॉइजनियस गैस होता है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड कहां पे यूज होता है, जितने भी प्लांट्स होते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के टाइम पे कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं। तो हुआ कि नहीं, दो बड़े बड़े यूज हैं किसके, नॉन मेटल के, ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड। इसके अलावा भी जो क्लोरीन जो होता है बच्चों, ये नॉन मेटल, ये किसमें यूज होता है, वाटर प्यूरिफिकेशन में हेल्प किया जाता है। क्लोरीन पाउडर जैसे वाटर में मिलाया जाता है ताकि सारे के सारे जर्म जो है वो मर सके। हमारे घर में भी जो पानी आता है उसमें भी क्या होता है बच्चों, जो म्यूनिसिपैलिटी वाले जो पानी भेजते हैं उसमें क्लोरीन डला हुआ रहता है ताकि एक प्योर वाटर जो है हमारे पास पहुंचे। क्लियर है? इसके बाद और क्या आता है, जो आयोडीन होता है, जो जिसका लस्चरस प्रॉपर्टी रहता है बच्चों, इससे क्या बनता है, एंटीसेप्टिक बनता है। इवन इफ जो कोल रहते हैं वो एज क्यों, जो कोल हो गए, जो कार्बन से प्रोडक्ट जो रहते हैं हो गया, इनको क्या किसमें यूज किया जाता है, एज ए फ्यूल यूज किया जाता है। और कोल के बारे में बच्चों हम लोग एक डिटेल्सली पढ़ेंगे इसके नेक्स्ट चैप्टर में, कोल एंड पेट्रोलियम में। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहीं से ही चालू करेंगे बच्चों, कोल एंड पेट्रोलियम। तो बच्चों इस चैप्टर में बस इतना ही। अगर आपको ये चैप्टर समझ में आया तो ये वीडियो को लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।